Hello all, welcome to import export. Payment term, जब भी हम Import Export का बिजनेस स्टार्ट करते हैं तो सबसे जो इंपॉर्टेंट या सबसे कह दो कि क्रिटिकल जो पॉइंट आता है वो payment terms होता है कि कब हमें कौन सा payment term चूज करना चाहिए। तो मैंने अभी जो एलसी की प्लेलिस्ट में ये video डाल रहा हूँ तो इसमें मैंने एक payment term एलसी है वो तो उसमें चल ही रहा है, उसके अलावा आपने एडवांस के बारे में भी सुना होगा तो उसको तो जानते ही हैं। अभी कभी-कभी क्या होता है, आप ये देखते हो कि cad payment terms या बोलते हैं DP payment terms, DA, DDA, OA, तो ये कब यूज होते हैं, कहां पर यूज होते हैं, क्या प्रोसेस होता है, किसको क्या बेनिफिट है, इंपोर्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से भी समझेंगे, एक्सपोर्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से भी समझेंगे, जिससे आप नेक्स्ट टाइम जब डील करोगे तो आप बेहतर से समझ पाओगे कि इस टाइम पे मुझे कौन सा payment term चूज करना चाहिए। तो चलते हैं अपनी पहली स्लाइड पर और देखते हैं payment terms की सारी डिटेल। तो इस स्लाइड में हम समझेंगे कैड के बारे में, जिसका कैड का फुल फॉर्म होता है कैश अगेंस्ट डॉक्यूमेंट। इसे DP payment terms भी बोलते हैं, जो इसका फुल फॉर्म होता है डॉक्यूमेंट अगेंस्ट पेमेंट, यानी कि इन दोनों का मतलब सेम है। आप चाहे कैड बोल दो चाहे डीपी बोल दो, अलग-अलग कंट्री में अलग-अलग तरीके से बोला जाता है, लेकिन दोनों का जो मीन्स है वो सेम है। ठीक है, देखिए यहाँ पर जो मैं स्लाइड लिया हूँ, मैं आपको ये किस तरीके से वर्क करता है, क्या प्रोसेस होता है, सारी चीज डिटेल से वन बाय वन चलूंगा और लास्ट में यहाँ पे आप देख सकते हो बेनिफिट वो भी बताऊंगा। ठीक है, तो यहाँ पर अभी हमने जो एग्जाम्पल के तौर पे लिया है, यहाँ पर एक एक्सपोर्टर ले लिया है और यहाँ पे जो मैं मैं लेता हूँ हमेशा एज अ इंपोर्टर लेते हूँ। ठीक है, अब इन दोनों के बीच में payment terms आता है। तो payment terms क्या, इंटरनेशनल जहां भी payment terms आता है तो दोनों को कहीं ना कहीं रिस्क होता है। क्या रिस्क होता है, अब देखिए इंपोर्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से समझेंगे इनको क्या रिस्क है कि इनको ये डर है कि अगर मैं एडवांस पेमेंट दे दूं, अगर मैं एडवांस पेमेंट दे दूं और लेने के बाद जो एक्सपोर्टर है वो शिपमेंट डिस्पैच ना करे या कोई गलत शिपमेंट, शिपमेंट डिस्पैच कर दे, तो उस कंडीशन में मेरे पैसे क्या होंगे, फंस जाएंगे। उसी कंडीशन में एक्सपोर्टर को होता है, सोचता है अगर मैं उधार दे दूं, एडवांस तो ये चाहता ही है, लेकिन एडवांस ये नहीं देना चाह रही, तो उधार दे दूं, तो उधार की कंडीशन में क्या होगा, मैं शिपमेंट डिस्पैच कर दूं और उसके बाद वो पेमेंट देने में देर करे। डिले तो नॉर्मली इंडिया में तो बहुत ही ज्यादा डिले होता है, यहाँ पे तो नॉर्मल सी बात है, लेकिन अब जब बाहर कंट्री से हम डील करते हैं तो जो बड़ी-बड़ी कंपनियां होती हैं उनका टाइमलाइन होता है, वो कहते हैं कि हमें 30 दिन में, यानी 30 दिन में इस दिन इनवॉइस का डेट है, इस दिन से 30 दिन में हमें पेमेंट चाहिए। जैसे ही आप 31 या 32 दिन करोगे, वो आपका धीरे-धीरे आपका जो क्रेडिट लिमिट है वो उनके ऊपर से कम होता जाएगा और वो आपको जो है धीरे-धीरे वो एडवांस में कन्वर्ट करते जाएंगे, क्योंकि वो एक तरीके से आपने उनका ट्रस्ट खो दिया। पर इंडिया में क्या है, अगर 30 दिन का payment terms है तो 45 दिन से पहले आपको मिल ही नहीं सकता। ये तो आप समझ लो, बहुत ही कम जो मैंने बायर देखे हैं जो इंडिया के स्पेशली जो कि पेमेंट टाइम पर देते हो। खैर जो इंडिया का जो मॉड्यूल है कुछ ऐसा ही है, तो उसमें कुछ नहीं कर सकते। तो यहाँ पर जो बात हो रही है वो इंटरनेशनल payment terms की बात हो रही है, और जो इंपोर्टर एक्सपोर्टर को नहीं जानता, एक्सपोर्टर इंपोर्टर को नहीं जानता, या दोनों को एक दूसरे के ऊपर भरोसा नहीं ना। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर आया सबसे पहला पॉइंट, इन्होंने कहा चलो ठीक है हम कैड एग्रीमेंट करते हैं, यानी cad payment terms में जाते हैं, कैश अगेंस्ट डॉक्यूमेंट। अब ये किस तरीके से वर्क करता है, सबसे पहले इन दोनों के बीच में एक एग्रीमेंट होगा। एक एग्रीमेंट होगा तो इनके बीच में एक आप यहाँ पे देख सकते हो बैंक जो है वो इन्वॉल्व हो जाएगा। ऐसे तो दोनों के बैंक इन्वॉल्व होंगे, इनका एक्सपोर्टर का बैंक होगा, इंपोर्टर का बैंक होगा, वो दोनों मैं नहीं ले रहा हूँ। यहाँ पे मैं एक सेंट्रलाइज बैंक ले रहा हूँ जिसका जो मेन रोल होगा वो आप समझने में आसानी होगा, ठीक है। सपोज कीजिए इन दोनों के बीच में जो जो एग्रीमेंट था, जो जो कंडीशन थी वो फुलफिल हो गई और उसके बाद इन्होंने अपना परचेज ऑर्डर वगैरह दे दिया, सब कुछ हो गया, इन्होंने ऑर्डर कंफर्मेशन दे दी। अब इनकी सामान को डिस्पैच करने का दिन आ गया, तो इन्होंने क्या किया, शिपमेंट को डिस्पैच कर दिया। किसने कर दिया, एक्सपोर्टर जो भाई साहब है ना यहाँ पर, इन्होंने शिपमेंट को यहाँ से डिस्पैच कर दिया। डिस्पैच करने के बाद मैंने आपको bill of lading का जो मैंने video बनाया था उसमें मैंने आपको बताया था बहुत सी ऐसी बीएल है जिसमें कस्टम क्लियरेंस कराने के लिए आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स की जरूरत पड़ेगी। जब तक जो एक्सपोर्टर है वो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स नहीं देगा, जब तक उसे टेलेक्स रिलीज नहीं करेगा, सरेंडर बीएल नहीं करेगा, तब तक आप कस्टम को क्लियरेंस नहीं करा सकते, तब तक का उसका जो मालिकाना हक है आप कह सकते हो उसका है। जैसे ही जब वो पा जाएगा इंपोर्टर वो डॉक्यूमेंट, तभी कस्टम क्लियरेंस करा सकता है। तो इसने क्या किया, डिस्पैच किया है, इसको जो है इंपोर्टर है इसको भी इंटीमेट कर दिया और मेल पे चाहे कॉपी शेयर कर देगा, पर ओरिजिनल डॉक्यूमेंट या सरेंडर नहीं करेगा। अब बिना डॉक्यूमेंट के इंपोर्टर क्या है वो शिपमेंट को छुड़वा नहीं सकता, वो किसी भी कंट्री में हो, चाहे इंडिया में हो चाहे किसी भी कंट्री में हो, ठीक है। अब ये क्या करेगा, जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स है जिसके हेल्प से आप सीधा सीधा चलो कि इस डॉक्यूमेंट की हेल्प से शिपमेंट क्लियर हो सकता है, तो ये क्या करेगा, उस बैंक को दे देगा। यहाँ पहले से ही बैंक वगैरह इन्वॉल्व हो चुका होगा, उस बैंक तक ये डॉक्यूमेंट्स पहुंच जाएगा। पहुंचने के बाद चौथा पॉइंट क्या देखोगे, तो ये जो बैंक है इन, इनकी तरफ से वेट करेगा, जब ये इनको पेमेंट दे देगा। क्या करेगा, पेमेंट ट्रांसफर कर देगा। जब तक ये बैंक बैंक जब तक ओरिजिनल डॉक्यूमेंट इंपोर्टर को नहीं देगा, जब तक उसे पेमेंट ना मिल जाएगा। उसके बाद बैंक चेक करेगा कि सारे एग्रीमेंट फुलफिल हैं, सब कुछ है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, इनसे भी थोड़ा बहुत डिटेल ले लेगा, कोई दिक्कत तो नहीं है। उसके बाद ये अब बैंक क्या करेगा, वो जो पेमेंट मिला है वो इनको दे देगा कि भाई लो अपना पेमेंट, और ये जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है आप ले लो एक साथ। जब तक दोनों चीज बैंक को नहीं मिल जाएगी, बैंक जो है डॉक्यूमेंट नहीं देगा इनको, तो जब तक डॉक्यूमेंट नहीं मिलेगा तो इन्हें शिपमेंट नहीं मिलेगा। अब यहाँ पर क्या हो गया, इन्होंने दे दिया है, तो इनको जैसे ही मिला डॉक्यूमेंट्स तो इन्होंने अपने सीएचए की हेल्प से उसको जो शिपमेंट है वो क्लियरेंस करा के अपने फैक्ट्री तक मंगा लिया और उसको यूज कर लिया। इस तरीके से आप देख सकते हो जो पेमेंट का ट्रांजेक्शन है, जो शिपमेंट का ट्रांजेक्शन है वो पूरा हो गया, ठीक है। ये इसे कहते हैं कैश अगेंस्ट डॉक्यूमेंट या डॉक्यूमेंट अगेंस्ट पेमेंट। अब इसमें कुछ बेनिफिट्स भी हैं और कुछ लॉस भी हैं, तो दोनों को लेके चलेंगे। सबसे पहला चीज आप सोचोगे यार कि क्यों ना एलसी कर ले, तो एलसी में आपको पता होगा डॉक्यूमेंटेशन बहुत ज्यादा होता है, टाइम बहुत लगता है। तो इधर मैंने एलसी से आपको कंपैरिजन करके दिया है कि ये जो cad payment है वो एलसी से सस्ता पड़ता है। एलसी में इंटरेस्ट लगता है, एलसी में चार्जेस लगता है, बैंक चार्जेस लगता है, सब कुछ लगता है, इसमें भी लगता है पर इसमें कम लगता है। उसके बाद एलसी में टाइम बहुत लगता है और इसमें जो प्रोसेस है वो फास्ट होता है। जैसे ही दोनों चीज उसको डॉक्यूमेंट मिल जाएगी वो जो है पेमेंट वगैरह भी उसको दे देगा एक्सपोर्टर को, और इंपोर्टर को वो दे देगा क्या नाम है ओरिजिनल डॉक्यूमेंट, ठीक है। अब एलसी में क्या होता है, एक क्रेडिट डिफाइन होती है पहले से, यानी कि अगर आपका किसी के साथ अकाउंट है, आपका ईएफसी अकाउंट है या आईएनआर अकाउंट है, तो वो आपको लिमिट पहले से तय कर देंगे कि आप क्या फला फला आप Import Export करते हो, आप जो है इतने लिमिट तक एलसी ओपन कर सकते हो। तो इसमें क्या होता है, फंड पहले मिल जा रहा है तो इसमें कोई लिमिट का जो आपका होता है वो इसमें काउंट नहीं होता है। तो इजिली आ रहता है कि आपका लिमिट भी नहीं रीच हो गया तो आप क्या करोगे, तो आप कैड पे जाओगे, एलसी पे नहीं जा रहे हो किसी वजह से, ठीक है। उसके बाद दूसरा जो है एक्सपोर्टर को क्या होता है, उसको टाइम पर पेमेंट मिल जाता है। जैसे कि मैंने एलसी में आपको बताया था ना, एट साइट जैसे ही डॉक्यूमेंट जो बैंक में पहुँचता है, बैंक के प्रोसेस में होता है, यानी एट साइट में होता है, उसके बाद वो उससे एक्सेप्टेंस लेके पेमेंट कर देता है, वो एक हफ्ते से ज्यादा डिले नहीं कर पाता है। तो ये इसके जो मेन बेनिफिट्स हैं वो मैंने आपको बता दिया। दूसरा आपका होता है बैंक गारंटी नहीं है। जब यहाँ पर मैं व्हाइट ले लेता हूँ, हाँ यहाँ पर मैं व्हाइट सिंबल ले लिया। सबसे पहले क्या बैंक गारंटी नहीं है, बैंक गारंटी नहीं है मतलब देखिए अगर कल को क्या हो गया, इन्होंने शिपमेंट डिस्पैच कर दिया, डिस्पैच कर, अब ये भी तो आपको पता होना चाहिए ना, आपने शिपमेंट डिस्पैच किया, बैंक को दे दिया, अब बैंक ने क्या, इसने क्या किया, इंपोर्टर ने कहा भाई मैं पेमेंट नहीं दे पाऊँगा, या किसी वजह से वो दिवालिया हो गया, कोई भी बड़ी ऐसी प्रॉब्लम हो गई किसी कंडीशन में, उसने कहा कि मैं पेमेंट नहीं दे पाऊँगा, उस टाइम पे इस बैंक की कोई भी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होगी, आपका पेमेंट वहाँ पर फंस जाता है। दूसरा चीज, अगर शिपमेंट वहाँ से डिस्पैच हो गया, अब शिपमेंट तो डिस्पैच हो गया, एक्सपोर्टर की प्रॉब्लम हो गई, तो यहाँ पर एक टर्म रखा गया कि जो शिपमेंट वहाँ से डिस्पैच हुआ वो तो जो खर्चा था वो एक्सपोर्टर झेल चुका है, लेकिन अब उसको भी जहाँ तक गया वहाँ तक जाने के बाद वहाँ से उसको क्या करेंगे, रिटर्न टू ओरिजिन करेंगे, यानी कि वहाँ से जिसके जहाँ से आया उसको वापस वहाँ भेज देंगे। उस कंडीशन में जो भी जो खर्चा आएगा, सपोज कीजिए ये जो शिपमेंट है वो इंडिया के पोर्ट तक पहुँच गया और इन्होंने कहा पेमेंट नहीं कर पाया, तो वो यहाँ से क्या करेंगे, इसकी हेल्प से उसको वापस जो है जहाँ से आया वहाँ भेज देंगे। लेकिन इन बीच, लेकिन इस बीच जो खर्चा लगेगा वो इंपोर्टर को बेयर करना पड़ेगा। ट्रांसपोर्टर एक तरफ से उसने बेयर किया, एक तरफ से तुम भी बेयर करो, तो दोनों को प्रॉब्लम होगी। तो इस वजह से क्या करेगा जो भी इंपोर्टर है वो पेमेंट क्या करेगा, टाइम से दे देगा। तो ये रिस्क होता है, लेकिन फिर भी पेमेंट फंस जाता है तो चलता रहता है, पूरा सिक्योर नहीं होता, टाइम लगता है, अलग-अलग कंट्री होता है, तो उस वजह से इतना अच्छा फॉलोअप नहीं हो पाता। आप ज़्यादा से ज़्यादा मेल कर सकते हो, कॉल कर सकते हो, फिजिकली विजिट करोगे आपको उतने चार्जेस खुद ही लग जाते हैं, या बहुत बड़ा ऑर्डर है तो फिर आप जो है लीगल एक्शन वगैरह लो, वो दूसरा अलग चीज़ है। इस तरीके से जो कैड है वो वर्क करता है। अगर आपको कोई कंफ्यूजन होगी तो आप मेरे को कमेंट करना, मैं कोशिश करूंगा उस पर जल्द से जल्द रिवर्ट करने के लिए। अब चलते हैं नेक्स्ट।
अब इस स्लाइड में हम समझेंगे DA. DA को क्या कहते हैं, फुल फॉर्म होता है, चाहे DA बोल दो चाहे डीएए बोल दो, तो इसको बोलते हैं डॉक्यूमेंट अगेंस्ट एक्सेप्टेंस, इसका फुल फॉर्म होता है, ठीक है। उसी तरीके से जैसे मैंने उसमें होता है, चाहे किस, किसी कंट्री में DA बोलते हैं, किसी कंट्री में डीएए बोलते हैं। इसमें भी सेम प्रॉब्लम आ रही है इंटरनेशनल पेमेंट रिस्क का। मैंने सेम स्लाइड लिया है जिससे आपको बेहतर समझने में आसानी हो। अब यहाँ पर क्या हो गया, इन दोनों के बीच में DA एग्रीमेंट हो गया। क्या हो गया, DA एग्रीमेंट हो गया। अब यहाँ पे आप देख सकते हो इन्होंने क्या किया, डिस्पैच कर दिया, सिंपल प्रोसेस था, यहाँ से डिस्पैच कर दिया। और तीसरा प्रोसेस आप देख सकते हो यहाँ जहाँ मैंने रेड मार्किंग है, यानी कि ये थोड़ा सा ऐड हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे इसने जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट शेयर की थी पिछली बार, उसी तरीके से बिल ऑफ एक्सचेंज भी साइन करके इनको दे दिया। क्या दे दिया, बिल ऑफ एक्सचेंज भी अब यहाँ पर लगने लगा, ठीक है। थोड़ा थोड़ा डिफरेंस है, आप समझते जाओ। उसके बाद जैसे ही इनके पास मिला, ये इनसे इनको जो बताएगा कि फला फला इंपोर्टर, जब इसको बैंक को डॉक्यूमेंट मिल जाएगा तो इंपोर्टर से बताएगा कि भाई फला फला जो डॉक्यूमेंट हमें रिसीव हुआ है, आप एक्सेप्टेंस दो। क्या दो, एक्सेप्टेंस। जब तक ये एक्सेप्टेंस नहीं करेगा तब तक हम आगे प्रोसीड नहीं करेंगे। आप यहाँ पे देख सकते हो ना, डॉक्यूमेंट अगेंस्ट एक्सेप्टेंस, यहाँ पे एक्सेप्ट इसी है कि इंपोर्टर को यहाँ पे एक्सेप्ट करना पड़ेगा। तो एक्सेप्ट कैसे करेगा, तो उसे एक्सेप्ट मेल पे लिख के भी देना पड़ेगा। उसके साथ जो डॉक्यूमेंट्स होता है वो क्या करेगा, एक बिल ऑफ एक्सचेंज जो था उस पर साइन वगैरह करके वो बता देगा फला फला तारीख तक। वो पहले से DA एग्रीमेंट में है कि हमने तीस दिन का, साठ दिन का या नब्बे दिन का, एक सौ बीस दिन का, जितना भी इन दोनों के बीच में फला फला तारीख तक हम पेमेंट कर देंगे। क्या कर देंगे, फला फला तारीख तक हम पेमेंट कर देंगे और आप जो है हमें डॉक्यूमेंट, जो भी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स है वो दे दो, जिससे हम कस्टम को क्लियरेंस करा ले। अब यहाँ पे आप समझो, उसको अभी इसने पेमेंट नहीं किया है, लेकिन इसने बिल ऑफ एक्सचेंज साइन करके डॉक्यूमेंट्स दे दिया है। अब वो यहाँ पर ये ओरिजिनल डॉक्यूमेंट की डिमांड कर रहा है। अब ये क्या कर सकता है बैंक, यहाँ पे क्या कर रहा था पिछली बार, वो उसको भी पेमेंट कर दे रहा है, पर यहाँ पे पेमेंट तो आया नहीं ना, तो पेमेंट करेगा कैसे, वो क्या करेगा, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट दे देगा, बिल ऑफ एक्सचेंज जैसे ही उसको मिल जाएगा। उसके बाद छठवां पॉइंट होने के बाद सातवां पॉइंट आप यहाँ पे देख सकते हो, वो इसकी हेल्प से जाएगा, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट से क्लियरेंस करा लेगा, ठीक है। यहाँ तक सेम था। अब यहाँ पर देखो आठवां पॉइंट, अब सपोज कीजिए वो टाइम आ गया जिस टाइम पे इसको जो है पेमेंट को ट्रांसफर करना है, साठ दिन तीस दिन, लेकिन इसमें बिल्कुल एग्जैक्ट होता है, जैसे एडवांस के केस में होता है तीस के बत्तीस हो जाता है, पचास चालीस हो जाता है, ऐसा नहीं, सेम डे जैसे ही आएगा इसको वह उस दिन इस पर ट्रांसफर करना पड़ेगा। वो जो भी फंड है जिन्होंने एग्रीमेंट हुआ है DA के अकॉर्डिंग, ये इसको ट्रांसफर करेगा और ये जो बैंक है ये इसको ट्रांसफर करेगा, बस सब कुछ सेम है। यहाँ पर क्या हुआ, बिल ऑफ एक्सचेंज इन्वॉल्व हो गया और जो payment terms है वो उधार की तरह भी हो गया, लेकिन डायरेक्ट दोनों के बीच में उधार नहीं हुआ, तो बैंक भी इन्वॉल्व हो गया, कुछ हद तक सेफ्टी भी हो गई। अब इसके चलते हैं बेनिफिट और लॉस के लिए। तो इसका जो सेम बेनिफिट है मैंने एलसी का भी लिया है, पर इसका जो कैट से जो देखा जाए तो सस्ता पड़ता है, इसका प्रोसेस एलसी और कैड दोनों से है। और इसमें क्या है, लिमिट जो है जैसे मैंने बताया वो होगा, चौथा पॉइंट यहाँ से हट जाएगा। तो लॉस को भी देख लेते हैं। तो जिसे मैंने आपको बताया था बैंक की कोई गारंटी नहीं ना, अगर ये पेमेंट नहीं देता है तो ऐसा नहीं ना कि बैंक जो है उसको पे करेगा एक्सपोर्टर का, बैंक की कोई ऐसा नहीं ना, पेमेंट तो इसी को करना पड़ेगा, ठीक है। दूसरा क्या है, अगर ये एक्सेप्ट नहीं करेगा इंपोर्टर तो इसको क्या है, वो जो वापस रिटर्न टू ओरिजिन का जो कॉस्ट था वो इसको देना पड़ेगा और शिपमेंट को वापस भेजना पड़ेगा। और तीसरा क्या था, जो पेमेंट एक्सपोर्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से उसको जो पेमेंट जो था टाइम पर मिल रहा था, अब उसको थोड़ा सा क्रेडिट देना पड़ रहा है, इसलिए उसमें टाइम लग रहा है। तो बिल्कुल सेम प्रोसेस था और होप आपको दोनों स्लाइड में काफी अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। अब चलते हैं नेक्स्ट। अब नेक्स्ट मैंने लिया है ओए, जिसे कहते हैं Open Account. अब अपने इंडिया में बोले तो जैसे बोलते हैं ना, उधार पे माल दे देना, कैस पे दे देना, उधार पे। ये कह रहे हैं जो एक्सपोर्टर है मुझे भरोसा है, मुझे भरोसा है इंपोर्टर जो है पैसा दे देगा। और इनको क्या भरोसा है, ये कह रहे हैं मुझे एक्सपोर्टर पे भरोसा है कि ये जो है शिपमेंट डिस्पैच कर देगा, कोई दिक्कत नहीं है। दोनों एक दूसरे के ऊपर भरोसा करते हैं, खास करके एक्सपोर्टर, क्योंकि इसको माल पहले भेजना, उधार पे दे रहा है। तो ये जो जब भी डिसाइड होगा इन दोनों के बीच में, ये पीओ इसको देगा, पीआई देगा या ऑर्डर कंफर्मेशन दे देगा। उसके बाद क्या है, तीस दिन, साठ दिन, नब्बे दिन, जितने भी दिन के इन दोनों के बीच में होगा उतने दिन का ये उधार दे देगा। अब यहाँ पे सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है उधार में कि आपने लिया तीस दिन का क्रेडिट। अब यहाँ पे आपको थोड़ा समझना होगा, जैसे कि एक्सपोर्टर ने कह दिया कि मुझे तीस दिन का मैं आपको उधार दे रहा हूँ, पर तीस दिन कहाँ से, तीस दिन कहाँ से? अगर आप जो इनवॉइस जनरेट कर रहे हो उससे तीस दिन, या शिपमेंट डिस्पैच हो रहा है, डिस्पैच होता है आपको पता होगा बीएल जनरेट होता है, बीएल की दस दिन डेट आगे चली जाती है तो उसकी डेट, या शिपमेंट वहां पर पहुंच जाएगा, कस्टम हाउस में क्लियरेंस हो जाएगा, कस्टमर के पास पहुंच जाएगा, वो उसको रिसीव करने के बाद तीस दिन लेगा। तो यहाँ पर क्या होगा, अगर वो रिसीव करने के बाद तीस दिन होगा तो सोचो आप तीस दिन आपका ट्रांजिट में लग गया, तीस दिन उसने लगा दिया, साठ दिन तो आपका ऐसे ही हो गया, हो गया ना। तो यहाँ पे एक्सपोर्टर को थोड़ा समझना है कि तीस दिन पर कहां से, तो वो बिल्कुल क्लियरली मेंशन होना चाहिए कि net thirty days from the date of invoice, या net thirty days BL date से, या next thirty days after receipt of material, जैसे रिसिप्ट होने के बाद होगा, तब आप उससे फॉलो अप कर लोगे। कल को फिर ये सबसे ज्यादा इंडिया में इसी पे टहलाते हैं कि हमने तीस दिन कहा था रिसीव होने के बाद से, वो सिर्फ नेट थर्टी डेज लेके चलते हैं। तो इसमें थोड़ा सा आपको समझना है, क्योंकि एक बार आपने शिपमेंट डिस्पैच कर दिया तो आपको फॉलो अप करने में बहुत ही जान निकलने वाली है। और हालांकि पेमेंट मिल जाता है अगर जान पहचान अच्छी रहती है और आप बराबर ट्रांजेक्शन कर रहे हो तो पेमेंट मिल जाता है, पर ये लगता है टाइम बहुत लगता है, ठीक है। तो इसने क्या किया, पेमेंट हो गया, इसने डिस्पैच कर दिया, यहाँ से शिपमेंट के पास पहुंच गया। इन्होंने जो भी एग्रीमेंट था कि भाई हम तीस दिन में, साठ दिन में, नब्बे दिन में देंगे, उस दिन इनको पेमेंट कर देंगे। और इस तरीके से जो आपका जो ओए का प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाएगा payment terms का। तो ये बिल्कुल सिंपल था। होप आपको video पसंद आई और पसंद आई तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for the watching.